नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, तो आज के इस वीडियो हम चर्चा करेंगे अनुच्छेद 19 के बारे में। अनुच्छेद 19 में हमें कितने प्रकार की स्वतंत्रताएं देखने को मिलती है और किस प्रकार से इन स्वतंत्रताओं पर रोक लगाई जा सकती है और क्या फुटपाथ पर दुकान लगाना हमारा एक मूल अधिकार है, इसी से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण बिंदु है उन सारे बिंदुओं पर आज के इस वीडियो हम चर्चा करेंगे। तो चलिए चीज़ों को एक एक करके समझते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करें स्वतंत्रता के अधिकार के बारे में। देखिए, इससे पहले के जो वीडियोस थे उनमें हमने अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 18 तक अलग-अलग प्रकार की समानताओं की बात की थी। ठीक है, जितने भी समानता के अधिकार हैं, जो मूल अधिकार हैं, उनकी वहाँ पर हमने चर्चा की थी। और यहाँ पर अनुच्छेद 19 से लेकर अनुच्छेद 22 तक हमें अलग-अलग प्रकार की स्वतंत्रताओं के बारे में मूल अधिकार के रूप में यहाँ पर डिस्कस करना है। इन्हीं अनुच्छेदों में सबसे पहला अनुच्छेद है अनुच्छेद 19। अनुच्छेद 19 जो है, इसकी अगर हेडिंग की बात करें तो उसका नाम है वाक स्वतंत्र आदि विषयक कुछ अधिकारों का संरक्षण। थोड़ी सी कठिन सी भाषा है। वाक का मतलब होता है बोलना, तो बोलने की स्वतंत्रता से संबंधित जो भी विषय हैं उन अधिकारों का संरक्षण के बारे में बात करता है अनुच्छेद 19। ठीक है, अब अनुच्छेद 19 में हमें अलग-अलग बिंदु देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहला जो बिंदु है अनुच्छेद 19(1), वो हमें अलग-अलग प्रकार की छह स्वतंत्रताएं प्रदान करता है। ठीक है, अनुच्छेद 19 में छह स्वतंत्रताएं मिलती है। ये क्वेश्चन भी कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है कि अनुच्छेद 19 के तहत हमें कितनी स्वतंत्रताएं प्राप्त होती है, तो वहाँ पर आपको आंसर लगाना है 6। ठीक है, अनुच्छेद 19 के अंतर्गत सबसे पहली स्वतंत्रता देखने को मिलती है वो है वाक स्वतंत्र और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। ठीक है, वाक का मतलब अभी मैंने आपको बताया था, वाक मतलब होता है बोलना। ठीक है, तो बोलना और अपनी अभिव्यक्ति मतलब अपने विचारों को कहने की जो आज़ादी है उसकी स्वतंत्रता की बात करता है अनुच्छेद 19(1 का। ठीक है, अब हम बात करें खा की, तो खा बात करता है शांतिपूर्वक और बिना हथियार सम्मेलन करने की स्वतंत्रता। ठीक है, आप शांतिपूर्वक बिना हुड़दंग किए और बिना हथियारों को रखे हुए आप कोई भी सम्मेलन कर सकते हैं, कितने भी लोगों को वहाँ पर बुला सकते हैं। हाँ, आपको शासन से वहाँ पर परमिशन लेनी होती है, ठीक है, आपको सूचना देनी होती है, आप इसमें किसी भी प्रकार की आपसे रोक टोक नहीं की जाएगी। अब बात करें गा की, तो गा यहाँ पर बात करता है संघ बनाने की स्वतंत्रता। आप अपना कोई भी संघ बना सकते हैं, कोई भी पार्टी बना सकते हैं, कोई भी यूनियन बना सकते हैं। ठीक है, और वहाँ पर आपको इसमें किसी भी प्रकार की रोक टोक नहीं होगी। हाँ, अगर आप किसी भी प्रकार की कोई अवैध गतिविधियाँ करते हैं तो उसके लिए आपको कोई संघ, कोई ग्रुप बनाने की यहाँ पर परमिशन नहीं होगी, पर आप कोई भी नॉर्मल सा जो काम है उसको करने के लिए अपना एक संघ बना सकते हैं। अनुच्छेद 19 गा के तहत आपको ये मूल अधिकार दिया गया है। अब हम बात करें घा की, तो घा जो बिंदु है ये बात करता है भारत के राज्य क्षेत्र में स्वतंत्र भ्रमण की स्वतंत्रता। भारत का राज्य क्षेत्र हमने पहले वाले वीडियो में देखा ही है। ठीक है, भारत का राज्य क्षेत्र क्या होता है, तो उस भारत के पूरे राज्य क्षेत्र जिसमें कि केंद्र शासित प्रदेश और जो राज्य हैं सारे के सारे वो सब शामिल होते हैं, तो इस सारे क्षेत्र में आपको स्वतंत्र भ्रमण की स्वतंत्रता होती है। ठीक है, जैसे कि बात करें, आप मान लीजिए कि आप पंजाब के हैं और आपका मन हुआ कि भैया मैं तो असम जाऊंगा घूमने, तो आप जा सकते हैं, आपको कोई रोक टोक नहीं होगी। आपका मन हुआ कि मैं तो चेन्नई जाना चाहता हूँ, तो आप कहीं पर भी जाकर घूम सकते हैं।
आपको स्वतंत्र भ्रमण की स्वतंत्रता प्रदान करता है अनुच्छेद उन्नीस वन घा। ठीक है, अब अनुच्छेद उन्नीस वन ढा यहाँ पर आता है जो बात करता है भारत के किसी भी भाग में निवास करने और बस जाने की स्वतंत्रता। ठीक है, अभी इससे पहले के बिंदु में अभी हमने सिर्फ घूमने की बात की थी, पर जो ये वाला बिंदु है ये बात करता है निवास करने और बस जाने की स्वतंत्रता। जैसे कि आप कहीं पे घूमने गए, आपका मन हुआ कि भैया ये तो बहुत ही अच्छी जगह है, भारत का ही क्षेत्र है, आप वहाँ पर रहना चाहते हैं, घर बनाना चाहते हैं, तो आपको उस प्रकार की पूरी स्वतंत्रता मिलती है कि आप किसी भी क्षेत्र में जाकर वहाँ पर निवास कर सकते हैं और वहाँ पर बस सकते हैं। इसके बाद आता है बिंदु चा। बिंदु चा में आपको चार स्टार देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, इन स्टार का मतलब यहाँ पर यह है कि इसमें पहले एक अलग प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान की गई थी, उस स्वतंत्रता को कहा गया था संपत्ति के संबंध में अधिकार। ठीक है, जो संपत्ति रखने का अधिकार था वो यहाँ पर अनुच्छेद उन्नीस एक चार के तहत यहाँ पर आपको दिया गया था, पर जो चवालीसवां संविधान संशोधन किया गया 1978 में, उससे इस मूल अधिकार को यहाँ से हटा दिया गया और इसको अनुच्छेद 300 का में एक कानूनी अधिकार के तौर पर यहाँ पर रख दिया गया। तो जो संपत्ति का अधिकार है यह अब एक सिर्फ कानूनी अधिकार है, ना कि मूल अधिकार। ठीक है, ये पहले शामिल था अनुच्छेद उन्नीस एक चा में। अब बात करें छह बिंदु की, तो छह जो बिंदु है ये बात करता है कोई भी वृत्ति, आजीविका, कारोबार या व्यापार करने की स्वतंत्रता। मतलब आप कोई भी व्यापार कर सकते हैं, कोई भी कारोबार अपना सकते हैं, इसमें आपको किसी भी प्रकार की रोक टोक नहीं है। जैसे कि जो पारंपरिक तौर पर चल रहे हैं, जैसे कि कोई जो नाई का काम होता है, तो इसको क्या है, पहले इस तरह से माना जा सकता था कि ये कुछ स्पेशल जाति, स्पेशल वर्ग के लोगों का ही काम है। पर अगर आपका मन कर रहा है, आप ये काम करना चाहते हैं, आप कोई भी काम, पूरे देश में कोई भी काम आप कर सकते हैं, बस वो इलीगल नहीं होना चाहिए। इसमें आपको किसी भी प्रकार की कोई रोक टोक यहाँ पर नहीं होगी। ठीक है, तो ये तो हमने अनुच्छेद 19 के पहले बिंदु में बात की कि आपको कौन-कौन सी स्वतंत्रताएं यहाँ पर प्राप्त है। पर अनुच्छेद 19 के जो आगे आने वाले बिंदु हैं, इनमें यहाँ पर कुछ रोक की बात की गई है। ये रोक यहाँ पर क्यों लगाई गई है? ताकि आप आपको जो स्वतंत्रताएं दी गई है उसका आप अनुचित उपयोग, दुरुपयोग ना करें और इस आधार पर कि आपको मूल अधिकार के रूप में ये स्वतंत्रताएं प्राप्त है, आप वहाँ पर इनका नाजायज़ फ़ायदा ना उठाएं। इसलिए अनुच्छेद 19 के जो अगले बिंदु हैं उनमें आपको कुछ प्रबंध देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब अनुच्छेद 19 का भाग दो जो है ये बात करता है कि अनुच्छेद उन्नीस एक का की कोई बात इस भाग द्वारा दिए गए अधिकारों के प्रयोग में राज्य को भारत की प्रभुता और अखंडता, सुरक्षा, अंतर्राष्ट्रीय महत्वपूर्ण संबंध, लोक व्यवस्था, न्यायालय अवमानना, मानहानि आदि के संबंध में युक्तियुक्त निर्बंधन लगाने से नहीं रोकेगी। ठीक है, अनुच्छेद उन्नीस एक का बात करता है कि बोलने की और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता आपको होगी। अब बोलने की स्वतंत्रता का आप कोई नाजायज़ फ़ायदा उठा लें, जैसे कि आप किसी की मानहानि करने लगे कि भैया मुझे तो बोलने की स्वतंत्रता है, मैं तो कुछ भी बोलूँगा, किसी को भी कुछ भी बोलूँगा, आप न्यायालय की ही अवमानना करने लगे, तो इस तरह की बातें ना हो, इसलिए अनुच्छेद 19 के बिंदु दो में ये प्रावधान दिया गया है, राज्य को ये शक्ति दी गई है कि अनुच्छेद उन्नीस एक का की जो शक्तियाँ हैं, जो आपको स्वतंत्रता है, उस पर आपको युक्तियुक्त प्रबंध लगाए जा सकते हैं और आप इस आधार पर इस बात को नहीं रोक सकते कि भैया हमें तो ये अनुच्छेद उन्नीस एक का हमें मूल अधिकार दिया गया था, तो अनुच्छेद 19 के बिंदु दो में ही इस बात को यहाँ पर बताया गया है कि अगर आप इसका दुरुपयोग करते हैं, उसकी कोशिश करते हैं, तो यहाँ पर सरकार को पूरी पावर है कि वो इस पर रोक लगा सकती है। अब बात करें बिंदु तीन की, अनुच्छेद उन्नीस एक खा, ठीक है, अनुच्छेद उन्नीस एक खा क्या बात करता है? वो बात करता है शांतिपूर्ण और निरायुध सम्मेलन की। तो अनुच्छेद उन्नीस एक खा की कोई बात इस भाग द्वारा दिए गए अधिकारों के प्रयोग में राज्य को भारत की प्रभुता और अखंडता, लोक व्यवस्था के हितों में युक्तियुक्त निर्बंधन लगाने से नहीं रोकेगी। अब वहाँ पर आपको अधिकार प्राप्त था कि आप शांतियुक्त और बिना हथियार के कोई भी सम्मेलन कर सकते हैं, ठीक है। अब आप इसका ही नाजायज़ फ़ायदा उठाओ, आप क्या करो कि भैया पूरा का पूरा सम्मेलन जो है वो रोड पे ही करने लग गए, तो आपने क्या किया, लोक व्यवस्था को बिगाड़ दिया। इससे क्या होगा, भारत की प्रभुता और अखंडता पर खतरा आएगा, इससे अव्यवस्थाएं फैलेगी। तो इस प्रकार का आप दुरुपयोग ना करें। इसलिए अनुच्छेद उन्नीस तीन बताता है कि अनुच्छेद उन्नीस एक खा की जो भी बातें, जो स्वतंत्रता प्रदान की गई है, उस पर राज्य जो है वो युक्तियुक्त रोक लगा सकता है। अब बात करें अनुच्छेद उन्नीस चार की, तो अनुच्छेद उन्नीस चार बात करता है कि अनुच्छेद उन्नीस एक गा, ठीक है, गा क्या बात करता है, संगम या फिर संघ बनाने की स्वतंत्रता। तो इस आधार पर राज्य जो है वो भारत की प्रभुता और अखंडता, लोक व्यवस्था, सदाचार के हितों में युक्तियुक्त निर्बंधन लगाने से नहीं रोकेगी, ठीक है। मतलब क्या हुआ कि भैया अनुच्छेद उन्नीस एक गा के तहत आपको संघ बनाने का अधिकार है और आपने क्या किया, एक ग्रुप बना लिया, ठीक है, और आप लोगों की किडनैपिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह के जो इलीगल काम है, किडनैपिंग करना और जो ड्रग्स वगैरह है उनका सप्लाई करना या फिर किसी को मारने के लिए गैंग बनाना, तो इस तरह के अवैध कार्य ना हो, इसलिए अनुच्छेद उन्नीस चार में ये बात कही गई है कि अनुच्छेद उन्नीस एक गा के तहत जो स्वतंत्रता दी गई है उस पर भी जो राज्य की प्रभुता और अखंडता है, सदाचार है, लोक व्यवस्था है, इनके हितों में राज्य जो है इस स्वतंत्रता पर भी यहाँ पर रोक लगा सकता है। अब बात करें अनुच्छेद उन्नीस पाँच की, तो अनुच्छेद उन्नीस पाँच बात करता है अनुच्छेद उन्नीस एक घा और जो डा है इसके संबंध में, ठीक है। घा में क्या बात की गई थी, इसमें बात की गई थी भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र घूमने की स्वतंत्रता, ठीक है, आप किसी भी क्षेत्र में घूम सकते हैं। और ये जो बिंदु था इसमें बात की गई थी कि भारत के राज्य क्षेत्र में कहीं भी बस जाने की स्वतंत्रता, कहीं भी वहाँ पर निवास करने की स्वतंत्रता। तो इसमें जो स्वतंत्रता प्रदान की गई है उसका उपयोग करके आप अनुसूचित जनजाति के जो हित हैं उनके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो अनुसूचित जनजाति के हितों के संरक्षण के लिए राज्य इन स्वतंत्रताओं पर यहाँ पर रोक लगा सकता है। आपने देखा होगा कि जो अंडमान निकोबार में जो नॉर्थ सेंटिनेल द्वीप है वहाँ पर एक जनजाति पाई जाती है, सेंटिनलीज जनजाति। तो वो जो जनजाति है वो बाहरी वर्ल्ड से पूरी तरीके से कटी हुई है और वहाँ पर जाने पर भारत सरकार ने रोक लगा रखी है, क्योंकि उन जनजातियों की जो संस्कृति है, जो कल्चर है, उसके साथ वहाँ पर कोई छेड़छाड़ ना हो, इसके लिए अनुच्छेद उन्नीस पाँच के तहत इस तरह के प्रावधान किए गए हैं।
अब हम बात करते हैं अनुच्छेद 19 के बिंदु 6 की। तो अनुच्छेद 19 का बिंदु 6 बात करता है कि अनुच्छेद 19 एक, ये यहाँ पर छा लिखा हुआ है, ठीक है, अनुच्छेद 19 एक छा की कोई बात, अनुच्छेद 19 एक छा क्या बात करता है, ये बताता है कि आप कोई भी वृत्ति, कोई भी आजीविका करने के लिए कोई भी अपना कारोबार, कोई भी व्यापार अपना सकते हैं। तो इसकी कोई बात इस भाग द्वारा दिए गए अधिकारों के प्रयोग में राज्य को साधारण जनता के हितों के संरक्षण के लिए राज्य को युक्तियुक्त निर्बंधन लगाने से नहीं रोकेगी, ठीक है। मतलब आप इस आधार पर ये नहीं बोल सकते कि भैया अनुच्छेद उन्नीस एक छः में तो हमें अधिकार दिया गया है तो मैं तो डॉक्टर बनूंगा। अब आपके पास उसकी कोई डिग्री नहीं है, ठीक है, और आप डॉक्टर बन गए, हर किसी का ऑपरेशन करने लगे, तो जो जो साधारण जनता है उसके हितों का तो यहाँ पर संरक्षण नहीं हो पाएगा ना, आप उसको तो नुकसान पहुँचाएंगे। तो इस तरह के कोई भी कार्य करने के लिए सरकार यहाँ पर कुछ क्वालिफिकेशन की आवश्यकता लगा सकती है और इस तरीके से अनुच्छेद उन्नीस एक छः में जो स्वतंत्रता दी गई है उस पर यहाँ पर रोक लगाई जा सकती है, ठीक है। अब एक पॉइंट यहाँ पर देखने को मिलता है कि जो प्रेस की स्वतंत्रता है उसको किस बिंदु में शामिल किया जाता है। तो जो अनुच्छेद उन्नीस एक का है जिसमें बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात की गई है, उसी के तहत प्रेस की स्वतंत्रता को भी शामिल किया गया है। जो हमारा मीडिया है उसको यहाँ पर स्वतंत्रता दी गई है। अब इसी मूल अधिकारों से संबंधित एक केस हमें देखने को मिलता है। उस केस का नाम है सौदान सिंह बनाम नई दिल्ली म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, ठीक है। उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी का ये केस है। इस केस में कोर्ट ने यहाँ पर बताया था कि जो फुटपाथ पर व्यापार करते हैं लोग, वो अनुच्छेद उन्नीस एक छह के तहत एक मूल अधिकार है, ठीक है। फुटपाथ पर व्यापार करना लोगों का एक मूल अधिकार है और इससे सरकार उनको नहीं रोक सकती, इस पर किसी भी प्रकार की रोक नहीं लगा सकती। हाँ, कुछ मामलों में इस पर रोक लगाई जा सकती है, वही मामले जैसे कि भारत की एकता, अखंडता, कुछ खतरे या फिर जो लोक हित है उसमें आप कुछ बाधा पहुंचा रहे हैं, तो इस तरह के मामलों में वहाँ पर रोक लगाई जा सकती है। बाकी 1988-89 में फुटपाथ पर व्यापार को एक मूल अधिकार बताया गया था। तो ये था हमारा अनुच्छेद 19। उम्मीद करते हैं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।